Hello dear students, welcome to AEC Plus, a digital platform of advanced engineering classes. और आप हैं इस एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग के डिटेल लेक्चर सीरीज में, जहां पर हम कंप्लीट डिटेल में सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं। और अभी तक हम क्वालिटी पैरामीटर ऑफ वाटर में बात कर चुके हैं, ट्रीटमेंट ऑफ वाटर में बात कर चुके हैं, क्वांटिटी ऑफ वाटर में बात कर चुके हैं, पॉपुलेशन फोरकास्टिंग पे बात कर चुके हैं, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के डिजाइन पे बात कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं कि ट्रीटमेंट प्लांट से लोगों के घरों तक जब पानी पहुंचाया जाता है तो जो डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है, इसमें डिफरेंट डिफरेंट पाइप्स होते हैं, तो कैसे पता करते हैं किस पाइप में क्या डिस्चार्ज जा रहा होगा, कितना जा रहा होगा, कैसे पता करेंगे पूरे कॉम्प्लेक्स नेटवर्क के अंदर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं analysis of the network of pipe, और साथ में ट्रीटमेंट प्लांट से पानी लोगों तक पहुंचाने से पहले हमें पानी को स्टोर करना पड़ता है into a reservoir referred as storage reservoir या डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वायर। इन दोनों पर आज जो है वो आज हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। ये आपको शेड्यूल पता ही होगा, यूट्यूब पर आपको इतने सारे सब्जेक्ट्स की क्लासेस इस इस टाइम पर मिल रही हैं, वो भी complete technical subject on the YouTube, मतलब पूरा डिटेल में hundred percent coverage of the subject in detail, Monday to Friday. साथ ही साथ हर सैटरडे को जितना मंडे टू फ्राइडे पढ़ा उसके डाउट सेशन और लाइव क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन हम अरेंज करते हैं सैटरडे को, और हर संडे को मैराथन सेशन जो कि संडे को बेसिकली रखा जाता है। बात करते हैं यहां पर हमारे पास, ये तो एक मेरी बेसिक इंफॉर्मेशन है आपके लिए। Coming on to the next part that we have the storage reservoir. अब जैसा कि आप इस इमेज में देख पा रहे हो, ये एक रिजर्वायर है हमारे पास। किसी ट्रीटमेंट प्लांट पंपिंग स्टेशन से हम पानी डायरेक्टली इस एरिया में पहुंचा सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर पंपिंग स्टेशन से डायरेक्टली इस एरिया में पहुंचाना पड़ेगा तो लोगों की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग पानी पहुंचाना पड़ेगा। लोगों की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग पानी पहुंचाने में क्या होगा, डायरेक्ट पूरा सिस्टम इस पंपिंग स्टेशन से कनेक्ट होगा, पंप को बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा हर उस पॉइंट तक पानी पहुंचाने में। पहली चीज तो ये। दूसरी चीज ये, अलग अलग लोकेलिटीज की अलग अलग डिमांड, पूरे दिन भर पानी का यूज होता है, किसी टाइम पे ज्यादा हो रहा है, किसी टाइम पे कम हो रहा है, उसको कैसे मीट किया जाए वो भी एक समस्या। हमने सोचा कि पावर की दिक्कत आ जाती है, कभी पानी सप्लाई नहीं हो पाएगा, कभी हमारे पास ब्रेकडाउन हो गया, कुछ भी ऐसी चीज हो गई, तो उस टाइम पे तुरंत पंपिंग स्टेशन चालू करके उसके उसके थ्रू पानी भेजना बहुत मुश्किल हो जाता है। So what do we do is, हम हमारे ट्रीटमेंट प्लांट में पानी ट्रीट करने के बाद एक ऐसा रिजर्वायर बनाते हैं जहां पर ट्रीटेड वाटर को रखा जाता है कई सारे अलग अलग पर्पसों के लिए, और फिर उस पानी को उस टाइम पे भेजा जाता है जिस टाइम पे इनकी रिक्वायरमेंट पूरी हो सके।
तो distribution reservoir also called the service reservoir are the storage reservoirs which store the treated water for supplying water during emergencies. या तो आग लग जाए उस टाइम में पानी देने में काम आ जाए, या कोई रिपेयर वर्क चल रहा है तो उसमें पानी अवेलेबल हो वो काम में आ जाए। And also to help in absorbing the hourly fluctuations in the normal water demand. लोगों की तो अपनी अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट है, आवरली वेरिएशन कुछ अलग आएगा, किसी टाइम पे लोग ज्यादा यूज कर रहे हैं, किसी टाइम पे ज्यादा ही यूज कर लिया, अब वो उसे कैसे डिमांड को हम मीट करेंगे? पंपिंग स्टेशन के द्वारा पानी पड़ा हुआ है भेज देंगे, लोगों की डिमांड मीट हो जाएगी। तो ऐसे में हमारे पास जो हमारे डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वायर के फंक्शंस जरा समझ लीजिए। To absorb the hourly variation in demand, ठीक है। अब पानी है पूरे एरिया में एक जैसे प्रेशर के लिए पहुंचाना है, पंपिंग स्टेशन पास वाले एरिया में तो अच्छा अच्छा प्रेशर दे देगा, आगे आगे रिड्यूस हो जाएगा। To maintain constant pressure in the distribution mains, सही बात है, पानी ग्रेविटी के थ्रू अपने आप उस प्रेशर से आगे बढ़ता चला जाएगा। इसी के साथ साथ water stored can be supplied during emergencies, पानी पड़ा हुआ है हमारे पास, चाहे कितनी भी इमरजेंसी क्यों ना हो, पानी हमारा वेस्ट नहीं हो रहा है, उसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं उस टाइम पे, चाहे पंपिंग स्टेशन काम भी नहीं कर रहा हो। Distribution reservoir should be located as close as possible to the centre of demand. इसीलिए पानी की टंकियां हमेशा जितने एरिया में पानी सप्लाई करना होता है उसके सेंटर में लगी होती है, ताकि हर तरफ एक जैसा प्रेशर बना रहे। Water level in the reservoir must be at a sufficient elevation to permit gravity flow at an adequate pressure. इसीलिए पानी की टंकियां इतनी ऊंची बनाई जाती है ताकि ग्रेविटी के कारण इतना प्रेशर बन सके कि पानी लोगों तक आसानी से पहुंच जाए। ये सारे फंक्शन है हमारे डिस्ट्रीब्यूशन रिजर्वायर या सर्विस रिजर्वायर के। अगर हम बात करें सर्विस रिजर्वायर कितने हमारे पास अलग-अलग चीजों में काम आ पाता है, तो स्टोरेज कैपेसिटी हमारे पास तीन अलग-अलग तरीके से समझाई जा सकती है, बैलेंसिंग स्टोरेज, ब्रेकडाउन स्टोरेज और फायर स्टोरेज। अब पहले फायर स्टोरेज पे सोचते हैं। फायर स्टोरेज का मतलब ये, कल को शहर में आग लग गई, आपके पास इतनी सफिशिएंट मात्रा में पानी होना चाहिए कि उस जगह पर जहां पर आग लगी वहां पर पानी बचाया जा सके। पंपिंग स्टेशन पता चला 10 किलोमीटर दूर है, आग लगी है कहीं दूसरी जगह, अब पंपिंग स्टेशन चालू करके वहां तक पानी पहुंचाएं पाइपलाइन के थ्रू बहुत मुश्किल है। हमने क्या कर रखा उसके लिए, पहले से ही रात में इस एरिया के पास में जो, जो भी रिजर्वायर होगा वहां पर पानी फिल कर दिया है। सुबह होगी उसी रिजर्वायर से पानी चला जाएगा लोगों को, कुछ पानी उसमें बचा रह जाएगा। जैसे ही वहां आग लगी वहीं से पानी ड्रॉ करके हम जो है वो आग बुझाने काम कर सकते हैं। तो फायर स्टोरेज के लिए काम में आता है। हर पानी की टंकियों के अंदर इतना पानी अवेलेबल रहता है, पूरी तरह से खाली नहीं होती है लोगों को सप्लाई करने के बाद उसके अंदर सफिशिएंट अमाउंट ऑफ पानी हमेशा अवेलेबल रहता है इन केस ऑफ इमरजेंसी, जैसे कि फायर डिमांड। तो फायर स्टोरेज के लिए पानी वहां पर अवेलेबल होता है। एक है ब्रेकडाउन स्टोरेज। कई बार ऐसा होता है कोई एरिया है, उस एरिया में कोई रोड रिपेयर वर्क चल रहा है, अचानक से पाइपलाइन में कोई जेसीबी का हमारे पास जो है वो आ, आप मान लीजिए कि जो बैक हो वाला पोर्शन है जिसमें जो डिगिंग पोर्शन होता है वो वाला पंजा लग जाता है, मान लो पाइपलाइन फूट गई, पाइपलाइन फूट गई, पानी बहुत तेजी से रिस रहा है उसके अंदर से, तो पाइपलाइन के फ्लो को बंद करना पड़ता है जहां पर मेन वॉल लगा होता है। अब जब तक ये रिपेयर नहीं होती दो दिन तक पानी नहीं जाएगा। सर्विस रिजर्वायर में पानी पड़ा हुआ है, जो पानी पड़ा हुआ है वो पानी पब्लिक को सप्लाई कर देंगे, दिक्कत कहीं पर भी नहीं होगी। तो हमारा जो स्टोरेज रिजर्वायर है उसमें जो ब्रेकडाउन स्टोरेज है वो इसी पर्पस के लिए होता है कि कभी कोई रिपेयर वर्क आया, कोई भी हमारे पास डैमेज वर्क आ गया, उस टाइम पे वो पानी काम में आ सके। तो पूरे स्टोरेज रिजर्वायर में कुछ होता है ब्रेकडाउन स्टोरेज, कुछ होता है फायर डिमांड, फायर स्टोरेज, एक बनता है बैलेंसिंग स्टोरेज। बैलेंसिंग स्टोरेज का मतलब ये कि लोगों को पानी चाहिए सुबह सुबह सात बजे, आधे घंटे में पूरा पानी पहुंचा दो उनको, और वो उस पानी को अपने ओवरहेड टैंक में फिल कर लेंगे और दिन में जैसा उनको यूज करना है वैसा यूज कर लेंगे। आपके पास ऑप्शन है, आप पंपिंग स्टेशन से उनको पानी दो या फिर पंपिंग स्टेशन से आप भर दो रिजर्वायर और उसी में से पानी इनको पहुंचता चला जाए, इसके आवरली वेरिएशन को बैलेंस किया जा सके। क्लियर है बात? तो हमारे पास the quantity of water required to be stored in the reservoir for equalizing or balancing the fluctuating demand against constant supply is known as balancing storage or equalizing or operating storage. साथ ही साथ ब्रेकडाउन स्टोरेज क्यों काम आता है? The breakdown storage or often called emergency storage is the storage preserved in order to tide over the emergencies posed by the failure of pump, electricity or any other mechanism driving the pumps. कितना होता है ये? तो a value of about 25% of the total storage capacity of reservoir और 1.5 to 2.2 times of the average hourly supply, जो भी होगा उसमें से उनमें से कंसिडर करके चला जाएगा, जो कि हमारे पास हमारे स्टोरेज के लिए सफिशिएंट अमाउंट ऑफ क्वांटिटी बने। इसी के साथ साथ फायर डिमांड या फायर स्टोरेज कह लो। The third component of the total reservoir storage is the fire storage. This provision takes care of the requirement of water for extinguishing fires. तो ये हमारे पास हमारे रिजर्वायर का पर्पस हो जाता है। Coming on to the next part, जो पाइप का नेटवर्क होता है उसका एनालिसिस हमें करने की जरूरत पड़ती है। क्यों करने की जरूरत पड़ती है? क्योंकि हमें पाइप पाइपलाइन के अंदर जैसे जैसे फ्लो आगे हो रहा है, डिस्चार्ज कहां कहां पर कितना पहुंच रहा है ये पता लगाना, और कौन कौन से पाइप में कितना कितना लॉस हो रहा है ये पता लगाना। डिस्चार्ज पता लगाने के लिए फिर से हमारे पास अलग अलग मेथड होगी, लॉसेस पता करने के लिए हमारे पास अलग अलग मेथड होगी। तो Hazen William formula is mostly use for computation of the flow, जिसमें तो दो तरीके यूज होते हैं, एक कहलाता है equivalent pipe method, एक कहलाता है hardy cross method.
तो हमारे पास यहाँ पर जो equivalent pipe method जो फ्लूइड मैकेनिक्स से पढ़ते हैं कि अगर बहुत सारे पाइप लगे हुए हों तो उन पाइपों को रिप्लेस करके एक सिंगल डायमीटर का पाइप लगा दिया जाता है और पता करते हैं कि उतना ही डिस्चार्ज कैरी कराने के लिए under the same head loss अलग अलग डायमेंशन के पाइप को अगर एक सिंगल पाइप से रिप्लेस करते हैं तो वो सिंगल पाइप के डायमेंशन क्या बनेंगे, क्या उसका डाया बनेगा, उसी को कहते हैं इक्विवेलेंट पाइप। तो many small pipeline loops are replaced by imaginary single equivalent pipe having same discharge and same head loss. Generally जितने भी लार्ज नेटवर्क ऑफ पाइप होते हैं उनके लिए यह काम आता है। सिर्फ ये दो पॉइंट ध्यान रखना है आपको, एग्जाम में इतना ही पूछता है, डिटेल में नहीं जाता। डिटेल में जो है जाने के चांसेस बनते हैं वो है hardy cross method. तो क्या होता है hardy cross method, इसी पर विचार करते हैं। If you talk about hardy cross method, ये भी सेम वही काम करता है, डिस्चार्ज और हेड लॉस के एनालिसिस को हमारे लिए मददगार बनाता है। तो हम यहां पर ये पूरा प्रोसीजर है, कैसे पूरा काम करता है क्वेश्चन के थ्रू समझेंगे डिटेल में, लेकिन पहले एक बार प्रोसीजर को रीड आउट करते हैं, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं कि प्रोसीजर क्या बता रहा है कि कैसे आपको पता करना है पानी के, सॉरी फ्लो के अंदर, पाइपलाइन के नेटवर्क के अंदर फ्लो कैसा हो रहा है, कैसे हेड लॉसेस हो रहे हैं। तो direction of flow of water in pipes is assumed and head losses are balanced. Formula of pipe flow are used to calculate head losses until the network is hydraulically balanced. जो आप पाइप के अंदर, मतलब जो आप फ्लूइड मैकेनिक्स में फ्रिक्शन की वजह से जो होने वाले हेड लॉसेस है, आप उसके लिए F L V square upon two G D वाला फॉर्मूला लगाते हैं। सेम उसी तरीके से हम जो है यहाँ पर पाइप फ्लो के अलग अलग फॉर्मूले यूज करके लॉसेस निकाल सकते हैं। हम ये देखते हैं कि जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं प्रेशर ड्रॉप होता चला जाता है। Algebraic summation of pressure drop around a close loop must be equal to zero. हम अगर किसी क्लोज लूप पे चलते हैं तो हमारे पास जो एल्जेब्रिक समेशन है प्रेशर ड्रॉप का वो जीरो होना चाहिए। Means loss of head in each loop of pipe due to flow in clockwise direction is equal to flow in anti-clockwise direction. क्या होता है इसको भी आगे डिटेल में समझेंगे। Flow entering a junction should be equal to flow leaving the junction. ये तो जाहिर सी बात है, अगर बहुत सारे पाइप आके मिल रहे हैं तो जितना आ रहा है वहीं से उतना भी जाना चाहिए, बीच में गायब नहीं होना चाहिए। यहां पर head loss is basically given by H L equals to K Q की पावर एन, जहां पर क्यू होता है हमारा डिस्चार्ज उस पाइप से होने वाला, के होता है हमारे पास एक कांस्टेंट जो कि पाइप की रफनेस पे डिपेंड करता है, और एन हमारे पास एक कंडीशन डिपेंडेंट है जो कि भाई अलग अलग कंडीशन बताई जाती है कि भाई आपके पास डिस्चार्ज का वेरिएशन ऐसा ऐसा होगा, उसके अकॉर्डिंग हेड लॉस ऐसा ऐसा होगा, तो क्वेश्चन में कंडीशंस दी जाती है। सिर्फ ये ध्यान रखना है। बात करते हैं कि कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा, कैसे इस कॉन्सेप्ट को समझा जाएगा। तो पहले आपको अलग अलग पाइपों के अंदर कंटिन्यूटी इक्वेशन सेटिस्फाई करते हुए फ्लो को अज्यूम करना पड़ेगा। फ्लो को आपने अज्यूम कर लिया तो उसमें से क्लॉकवाइज डायरेक्शन को पॉजिटिव लेके चलना पड़ेगा, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन को नेगेटिव लेके चलना पड़ेगा। जब भी आप लूप में घूमोगे तो क्लॉकवाइज लेके चलना पड़ेगा पॉजिटिव, एंटी क्लॉकवाइज नेगेटिव।
फिर आपने जो फ्लो अज्यूम किया था, उस फ्लो अज्यूम करने का जो जब आप उसको सॉल्व करना चालू करते हो तो आपको अपने डिस्चार्ज में कुछ मॉडिफिकेशन करना पड़ता है, क्योंकि जो आपने डिस्चार्ज माना है वो तो अजम्पशन है, तो उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करना पड़ता है। The modification in discharge is generally given by delta equal to minus of delta equal to minus of summation of HL whole divided by n into summation of HL by Q, HL by Q का मोड। तो ये हमारे पास हमें बताता है कि कितना कितना हेड लॉस हुआ है और उसके अकॉर्डिंग आपके पास आपको कितना मॉडिफिकेशन करना पड़ेगा। जब आप ये मॉडिफिकेशन अप्लाई करते हो करेक्टेड डिस्चार्ज निकालने के लिए, तो corrected discharge would come out to be as assumed discharge plus the modification. ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि जो आपके हेड लॉस का डायरेक्शन होगा वही आपके डिस्चार्ज का डायरेक्शन होगा, और क्लॉकवाइज डिस्चार्ज पॉजिटिव लेके चला जाएगा, एचएल भी पॉजिटिव माना जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज डिस्चार्ज नेगेटिव लेके चला जाएगा, एचएल भी नेगेटिव लेके चला जाएगा। पूरी की पूरी जितना मैंने बताया सब कुछ दिमाग के ऊपर से गया होगा। अब इसको अप्लाई करना चालू करते हैं। जैसे अप्लाई करना चालू करेंगे अपने आप समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है। Evaluate distribution of flow in the pipe network as pipe is rough and flow may be assumed to be turbulent and HL is given by this, where K for each pipe is shown and N is equal to 2. कहाँ है पाइप, बना लेते हैं। Let us draw the diagram. मान लेते हैं ये हमारे पास एक नेटवर्क है और इसमें मान लेते हैं कि कहीं से डिस्चार्ज आ रहा है।
और कहीं पर डिस्चार्ज जा रहा है। कितना आ रहा है मान लेते हैं 60 मीटर क्यूब पर सेकंड के बराबर, एक वैल्यू मान लेते हैं। 6 और 5 11 के बराबर, मतलब टोटल मिलाकर जो हमारे पास डिस्चार्ज आ रहा है वो कितना आ रहा है, विच इज इक्वल टू 110 के बराबर। तो इस पाइप नेटवर्क से जाने वाला भी वो कितना होना चाहिए, 110 के बराबर। मान लेते हैं यहां से 80 बाहर जा रहा है, क्यू लिखना पड़ेगा, Q इक्वल टू 80 बाहर जा रहा है और यहां से Q इक्वल टू 30 बाहर जा रहा है। तो जितना आया उतना बाहर गया। मान लेते हैं ये हमारे पास आने वाली क्वांटिटी जाने वाली क्वांटिटी के बराबर है। तो यहां से एक चीज तो समझ में आती है कि जितना आ रहा है उतना बाहर जा रहा है। 8 और 3 11, 11 आ रहा है, 11 जा रहा है, मतलब 110 आ रहा है, 110 जा रहा है। एक काम करते हैं, इसकी नेमिंग चालू कर देते हैं। मान लो इसे मैंने लिखा ए, जंक्शन को लिखा B, this is one junction, this is another junction, another junction and another junction. A B C और डी, चार जंक्शन बन गए। चारों जगह जो पाइप है उन पाइप की रफनेस को इंडिकेट कर देते हैं। पहले वाले पाइप में यहां पर मेंशन करते हैं K है 2 के बराबर, यहां K है 2 के बराबर, कोई भी आर्बिट्रेरी वैल्यू ले लेते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां पर लिखते हैं इसका K लिखते हैं K इक्वल टू 1 के बराबर, यहां लिखते हैं इसका K इक्वल टू 4 के बराबर, यहां लिखते हैं K इक्वल टू 3 के बराबर। और ये मान लेते हैं कि हमारे पास n की वैल्यू टू, टू दे ही रखी है। अब इसमें समझते हैं कि भाई नेटवर्क को सॉल्व करना है, पाइप के नेटवर्क को सॉल्व करना है। तो पाइप के नेटवर्क को सॉल्व करने के लिए पहले कुछ आर्बिट्रेरी अजम्पशन मान के चलने पड़ेंगे। अजम्पशन मान के चलो कि 60 का पानी आया, चूंकि दोनों पाइप सेम है के के, तो यहां गया 30 और यहां गया 30। अब दोनों सेम है पाइप, तो दोनों सेम सेम क्वांटिटी चली जाएगी, लेंथ का यहाँ पे कोई अभी जिक्र नहीं आ रहा। यहां से इस जंक्शन पे 30 आया और 50 आया, टोटल कितना हो गया 80 के बराबर। एक काम करते हैं, यहां पर मान लेते हैं कि यहां पर 80 आया, तो इसमें से 30 इधर आ गया और 50 इधर आ गया, 30 इधर आया, 30 इधर आया, तो 30 बाहर गया तो 30 इधर मान लेते हैं।
और पचास और तीस अस्सी हो गया, काम हो गया अपना। आपके पास ये जितनी वैल्यू आपने अज्यूम की है ये सब अजम्पशन है, सिर्फ सही नहीं है। सही तो अब निकालनी पड़ेगी नेटवर्क को पूरा सॉल्व करके। तो नेटवर्क को सॉल्व करते वक्त हम अलग अलग लूप कंसिडर करते हैं। बात करते हैं, फर्स्ट लूप लेते हैं A B D A. Loop कहां है हमारे पास? ए बी डी ए, एक लूप बनना चाहिए। तो लूप बना ए बी डी ए। इस ए बी डी ए के अंदर आप जरा सोचिए आपके पास पाइप्स क्या क्या है। पाइप है आपके पास ए बी, बी सी, नहीं ए बी के बाद बी डी है, बी डी और फिर डी ए। हो गया लूप खत्म। इन पाइपों के अंदर अज्यूम्ड डिस्चार्ज क्या है? अब आपको यह सोच के चलना है कि जो डायरेक्शन है आपके पास, taking clockwise direction is positive and anti clockwise direction is negative. आप लूप में चल कैसे रहे हो? ए से बी, बी से डी, डी से ए। तो चल तो हम क्लॉकवाइज रहे हैं, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आने वाले आने वाले डिस्चार्ज को पॉजिटिव मानेंगे। अगर यहां से ऐसे घूम के ऐसे जा रहे हैं और ये ऐसे आ रहा है तो इसे नेगेटिव मान लेंगे। तो अज्यूम डिस्चार्ज में ए बी से हो रहा है प्लस थर्टी का डिस्चार्ज, बी डी से हो रहा है प्लस थर्टी का डिस्चार्ज, डी ए से हो रहा है माइनस थर्टी का डिस्चार्ज। क्या आपको के की वैल्यूज दे रखी है? के की वैल्यू ए से बी के लिए दो दे रखी है, बी से डी के लिए वन दे रखी है और डी से ए के लिए भी दो दे रखी है। क्या आपके पास आपको एच एल निकालने का तरीका पता है? H L equals to K into Q की पावर एन। तो के इंटू क्यू की पावर एन में जरा देखिएगा आप, H L equal to K into Q की पावर एन से एच एल बनेगा के इंटू क्यू की पावर टू। तो अज्यूम डिस्चार्ज तो आपके पास है, अज्यूम डिस्चार्ज का स्क्वायर करेंगे और के से मल्टीप्लाई करेंगे तो एच एल आ जाएगा। तो यहां पर देखो जरा आप पहले वाले के अंदर अज्यूम डिस्चार्ज है क्यू, के की वैल्यू है, तो क्यू का स्क्वायर कितना होता है? क्यू का स्क्वायर होता है हमारे पास एच एल इक्वल टू, यहां लिख लो फिर के इंटू क्यू की पावर टू लिख लो इसको, तो एच एल आ जाएगा। तीस का स्क्वायर नौ सौ और नौ सौ इंटू टू कितना हो जाएगा? अठारह सौ, तो प्लस अठारह सौ। ये है के वन है क्यू स्क्वायर, तो तीस का स्क्वायर नौ सौ और नौ सौ इंटू वन प्लस नाइन हंड्रेड, और ये सेम यही कैलकुलेशन होगी, माइनस में आ जाएगा।
तो इसका हम निकाल लेते हैं समीशन ऑफ एच एल कितना आएगा, प्लस अठारह माइनस अठारह गायब हो गए, बचा कितना 900। ठीक है, एक और निकाल लेते हैं यहां से, that is the ratio of H L by Q. तो एच एल बाई क्यू का रेशियो क्या बनेगा, 1800 बटे तीस कितना बनेगा, 60 के बराबर। एच एल बाई क्यू का रेशियो क्या बनेगा, 900 बटे तीस कितना बनेगा, 30 के बराबर। माइनस अठारह बटे बटे माइनस तीस कितना, 60। तो यहां से निकाल सकते हैं summation of H L by Q, छह और छह बारह और तीन पंद्रह, डेढ़ सौ आ गया। अब निकालते हैं करेक्टेड, करेक्टेड डिस्चार्ज, जो कि कैसे आएगा, जो अज्यूम्ड था प्लस डेल्टा। डेल्टा कैसे निकालू, डेल्टा का फॉर्मूला हमने अभी पढ़ा कि delta is equal to minus of summation H L divided by N into summation of mod of H L by Q. तो minus of summation of H L कितना आएगा, माइनस नौ सौ divided by my N, N कितना हो गया टू दे रखा है, into summation of H L by Q, चूंकि वैल्यू पॉजिटिव है डायरेक्टली रख सकते हैं डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ इंटू दो तीन सौ, तीन सौ, नौ सौ बटे तीन सौ कितना आ जाएगा माइनस थ्री के बराबर। तो आपके पास डेल्टा आ गया माइनस थ्री के बराबर, रख दो करेक्टेड, करेक्टेड डिस्चार्ज के लिए। तो हमारे पास अज्यूम था तीस माइनस तीन इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, अज्यूम्ड था तीस माइनस तीन इक्वल टू ट्वेंटी सेवन, अज्यूम्ड था माइनस तीस माइनस तीन माइनस थर्टी थ्री। ये आ गया आपके पास आपका ए बी बी डी और डी ए से करेक्टेड डिस्चार्ज। लेकिन अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, question is not yet finish. क्यों? क्योंकि दूसरा लूप बचा हुआ है, another loop that we have. अगला लूप लेते हैं, अगला लूप लेते हैं। तो उसके लिए आई वुड रिक्वायर एक स्लाइड की जरूरत पड़ेगी मुझे।
बात करते हैं second one, loop B C D C. कहां है लूप बी सी डी सी? ये रहा बी सी डी सी। तो क्लॉकवाइज चलना पड़ेगा, क्लॉकवाइज चलेंगे तो ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव और ये नेगेटिव, क्योंकि ये हमारे डायरेक्शन के ऑपोजिट आ रहे हैं। पचास तीस तीस, तो प्लस पचास माइनस तीस माइनस तीस, तो यहां पर आ गए हमारे पास pipes, assume discharge K H L, H L by Q और फिर corrected discharge equal to assumed plus delta. कर लो सॉल्व। पाइप के नाम जान लो क्या क्या है, बीसी, सीडी और डीबी। बीसी से अज्यूम्ड फ्लो था 50 प्लस 50 का, सीडी से था माइनस तीस का, डीबी से था माइनस तीस का। के की वैल्यू 50 के लिए दे रखी थी चार, सीडी के लिए दे रखी थी चार का लिखा है मैंने, के लिख दिया है चार, सीडी के लिए दे रखी थी तीन और डीबी के लिए दे रखी थी एक। एचएल निकालना है तो एचएल कैसे निकालते हैं, HL equal to K into Q का स्क्वायर। 50 का स्क्वायर करने जाएंगे तो वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारे पास, इंटू फोर करना पड़ेगा, तो 50 का स्क्वायर करने जाएंगे पच्चीस सौ, पच्चीस सौ इंटू चार कर दें दस हजार, और 30 इंटू तीन करने जाएंगे मतलब 30 का स्क्वायर इंटू तीन करने जाएंगे सत्ताईस सौ, माइनस सत्ताईस सौ आ जाएगा। हाँ या ना? एचएल का साइन वही रहता है जो डिस्चार्ज का साइन होता है, ठीक है। तो यहां पर कितना आ गया माइनस सत्ताईस सौ, ये कितना हो जाएगा 30 का स्क्वायर और के की वैल्यू वन तो माइनस नौ सौ, तो समीशन ऑफ एच एल कितना आ जाएगा, दस हजार में से सत्ताईस सौ गए और नौ सौ गए तो छह हजार चार सौ। एच एल बाई क्यू दस हजार बटे पचास तो कितना हो जाएगा ये टू हंड्रेड, सत्ताईस सौ बटे तीस तो कितना हो जाएगा ये नाइन्टी।
और ये कितना हो जाएगा 900 बटे तीस, तो 900 बटे तीस हो जाएगा हमारे पास 30। तो यहां से अगर निकालूं summation of H L by Q तो बनेगा ये हमारे पास 290 और 30 320। करेक्टेड डिस्चार्ज निकालना है तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, पहले निकालना पड़ेगा डेल्टा। तो डेल्टा कितना बन रहा है, minus of summation H L divided by N times of summation H L by Q का मोड, तो ये बनेगा माइनस ऑफ चौसठ सौ डिवाइडेड बाय टू इंटू तीन सौ बीस, तो ये बन जाएगा कितना सिक्स फोर्टी, मतलब माइनस टेन के बराबर। तो माइनस टेन आ गया ये। अब जरा देखो आप, आपको समझ में आएगा खेल कहां पे चल रहा है। करेक्टेड डिस्चार्ज निकालना है तो अज्यूम प्लस डेल्टा, प्लस पचास है माइनस टेन, तो प्लस पचास माइनस टेन कितना, प्लस फोर्टी, माइनस थर्टी है माइनस टेन कितना, माइनस फोर्टी, माइनस थर्टी है, माइनस थर्टी है माइनस टेन कितना, माइनस फोर्टी। लेकिन अभी देखो एक, एक जादू देखो, जादू आप क्या जादू है, ये वाला जो हमारे पास पाइप है कॉमन है, कॉमन पाइप। अब चूंकि ये पाइप कॉमन है तो हमारे पास जब लूप ए लेते हैं तो बी से डी पॉजिटिव बनता है, और जब लूप बी सी डी बी लेते हैं तो ये वाला पाइप नेगेटिव बनता है, एक में पॉजिटिव एक में नेगेटिव। तो अब आपको करना क्या है, जो इसमें करेक्शन आया यही करेक्शन आपको सेकंड लूप में भी लगाना पड़ेगा, लेकिन जैसा यहां लगाया है पहले लूप में उसका उल्टा लगाना पड़ेगा, और जो सेकंड वाले लूप में करेक्शन लगा रहे हो वो आपको पहले वाले लूप में भी लगाना पड़ेगा, लेकिन उल्टा लगाना पड़ेगा जैसा आपकी आप पहले में लगा रहे हो। तो जरा देखो आप यहां पर आपने क्या किया, आपके पास एक पाइप है बीडी वाला जो आगे चल के ये डीबी के नाम से हो जाता है, तो आपने डीबी में करेक्शन लगाया माइनस टेन का, तो बीडी में क्या लगाना पड़ेगा, प्लस टेन का लगाना पड़ेगा।
तो यहां पर प्लस टेन, तो ये बनेगा प्लस थर्टी सेवन। क्या बन जाएगा ये? प्लस थर्टी सेवन। और वहीं पर जो तुमने बीडी में यहां माइनस थ्री का करेक्शन लगाया, वहीं आगे जाके डीबी में आपका करेक्शन ये बन जाएगा प्लस थ्री का। तो माइनस चालीस प्लस थ्री माइनस थर्टी सेवन। यहां माइनस दिखाई दे रहा है क्योंकि ये डीबी है, और यहां ये प्लस दिखाई दे रहा है थर्टी सेवन का क्योंकि ये बीडी है। तो यहां से आपके पास अब सारे ही पाइपों की करेक्टेड वैल्यूज निकल कर आ गई है। This is how basically you solve the complete network of the pipe. तो ये थी हमारी अभी तक की जानकारी रिलेटेड टू दिस टॉपिक। मिलते हैं अगले लेक्चर में जहां पर हम आगे के टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे। तब तक के लिए good bye, thank you very much for joining in this session. चलिए, thank you very much everybody, every one of you. मिलते हैं अगले लेक्चर में, टिल देन गुड बाय।